जवलपुर में पदस्त उपनीरीक्षक सुनीता पंचने केरल में आयुजित पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में जीता ब्रॉंज मेडल। पुलिस अदिक्षक जवलपुर ने उजवल भविश्य की कामना करते हुए बधाई देते हुए कहा कि आपने जवलपुर पुलिस की नहीं पूरे मद्यप्रदेश पुलिस का नाम रोशन किया है। मैं थाड़ आई हुए मैं मुझे अभी एस्पिसर ने हमेशा उनने स्वयोग दिया है जिनके कारण में आज ये थाड़ प्लेस पे आप आई हुए क्योंकि मुझे प्रेक्टिस का भी टाइम मिलता है और ड्यूटी भी मेरी उसी साब से लगती कि मैं ड्यूटी भी कर सकू और स्पोर्स को भी थोड़ा मोटिवेट करके अपने विभाग का नाव रोचल कर से ये कॉंपिटिशन नो अपरेल से 13 अपरेल तक था मेरा 13 अपरेल को वहाँ पे कॉंपिटिशन था ये राश्टी इस्तर की पावर लिप्टिंग प्रतियोगी ता थी जिसमें मैंने प्रास तो आपको ही करने पड़ेंगे ड्यूटी के अलावा भी हम अलग से कोशिश करते हैं कि अपने डिपार्टमेंट का नाम रोचन करते रहें आगी भी मेरा ये प्रयास रहेगा कि स्पोर्स के माध्यन से मैं अपने विभाग को हमेसा गुर्वान भीत करूँ वहां पर आल इंडिया से लोग आए थे जिसमेरे वेट में डेली की एक महरास्ट्रा की थी जिसके कोछी विस्व के नंबर वन कोछ है भारत के मुकेश गहलोत की स्टूडेंट से मेरी खाइट थी तो मैं कहना चाहूंगी कि I am the best क्योंकि मैंने उनको टक्कर दी इसलिए मे मेरे लिए प्रत्युकता मायने रखती कि मैंने भाग लिया और मेरा मैडल भी आए इसके लिए मैं अपने पुरी शदीख महदे सर्की और अपने डीएस पी सर्की आभा रही हूं जिन्होंने मुझे समझा और मुझे प्रेक्टिस का टाइम डिया मैं सिलिमती सुनीता जो जो जोलपुल पुलिस में बरस्त हैं उन्होंने जोलपुल पुलिस ही नहीं मध्यपदेश पुलिस का भी नाम रॉशन किया है इसमें की क्लासिक पावर लिफ्टिंग चैंपिंशिप अला पूजा केरिला में आयुजित की थी उसमें उनको मेडल मिले हैं मैं इनकी बह आगे भी ऐसे ही विभाग का नाम रॉशन करते रहेंगे